हेलो एवरीवन, इस सेशन में हम लोग हिप फ्लेक्सर्स की बात करेंगे, कैसे ये एक्टिविटी परफॉर्म कराते हैं जो रेस्ट ऑफ बचे हुए हैं, that is rectus femoris. इसका एनाटॉमी क्या है, कैसे ये मूवमेंट कराती है, क्या इसका पैथो बायोमैकेनिक्स है, इन सब के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। इसका जो अटैचमेंट है, जो इसकी ओरिजिन साइट है, it is from pelvis bone. ये एसिटाबुलम रहता है। अभी जो rectus femoris है, जस्ट एसिटाबुलम के ऊपर यहाँ पे एक स्ट्रेट हेड अराइज होता है और एक रिफ्लेक्टेड हेड अराइज होता है। rectus femoris के टू हेड अराइजेज होते हैं, that is straight head and reflected head. ये अबव एसिटाबुलम से अराइज होती है और साथ के साथ जो ये एसिटाबुलर रिम है यहाँ से ये अराइज करती है, इलाइक बोन से ये अराइज कर रही है, रिफ्लेक्टेड है एंड स्ट्रेट हेड, और जाके ये कहाँ पे इंसर्ट कर रही है, जो rectus femoris है एक कॉमन टेंडन जो रहता है क्वाड्रिसेप फेमोरिस का, वहाँ पे जाके ये सॉरी हैमस्ट्रिंग्स मसल्स का वहाँ पे ये इंसर्ट करी है। टीबिया बोन, इसका जो ये मेडियल एस्पेक्ट है यहाँ पे जाके इसका जो है इंसर्शन हो रहा है। First thing, rectus femoris origin is from acetabular rim, straight head and reflected head, pelvis bone से ओरिजिनेट करके फिर ये कहाँ पे इंसर्ट होता है, टीबिया के मीडियल एस्पेक्ट पे जाके जो common hamstrings group of muscles हैं यहाँ के इंसर्ट होते हैं, सेमीटेंडिनस, सेमीमेम्ब्रेनस, जो ये यहाँ पे रहते हैं, semitendinosus, semimembranosus, sartorius. This is semimembranosus, semitendinosus and यहाँ पे sartorius, और fourth one is rectus femoris. This is its anatomy, कहाँ से ओरिजिनेट, पेल्विस बोन से ओरिजिनेट करके टिबिया पे जाके इंसर्ट हो रही है on its medial aspect. Then about its action, action क्या क्या है, हिप पे ये फ्लेक्शन प्रोड्यूस कराता है, हिप पे फ्लेक्शन प्रोड्यूस कराता है। सेकेंड वन जो ये नी पे क्या प्रोड्यूस कराता है, एक्सटेंशन, नी एक्सटेंशन। तो ये टू जॉइंट मसल है, it is a two joint muscle, two joint muscle. First ये hip joint को क्रॉस करती है, सेकेंड ये किसको क्रॉस कर रही है, नी जॉइंट को, that it is two joint muscles. और जितनी भी टू जॉइंट मसल्स होती हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ इनसफिशिएंसी प्रेजेंट होता है, whether it is active insufficiency, whether it is passive insufficiency. अब जो rectus femoris है उसमें एक्टिव इनसफिशिएंसी प्रेजेंट है। अगर ये हमें चाहिए होता है कि दोनों पे ही मूवमेंट हो, लाइक नी पे भी एक्सटेंशन करा रही हो और हिप पे भी फ्लेक्शन। सपोज मेरे को स्ट्रेट ये पैर ऊपर लेके जाना है तो ये मसल जो है दोनों पे काम करा रही है, नी पे एक्सटेंशन का काम करा रही है और साथ के साथ हिप पे ये जो फ्लेक्शन का काम करा रही है। तो ऐसे में जो rectus femoris मसल के फाइबर्स हैं वो लेंथिंग में चले जाते हैं। लेंथिंग में जाएंगे तो दो जॉइंट्स पे ये एक साथ काम कराएगी तो इतना एफिशिएंटली वो दोनों एक्शन प्रोड्यूस नहीं करा पाएगी, because एक टाइम पे उसको दो दो एक्शंस जो हैं परफॉर्म करना पड़ रहा है। ये टू जॉइंट है, टू को क्रॉस करके आ रही है। साइमल्टेनियसली अगर हमें दो जॉइंट्स पे मूवमेंट चाहिए कि हिप पे फ्लेक्शन और नी पे एक्सटेंशन, तो rectus femoris के दोनों ही एक्शंस मेन हैं। लाइक हिप पे वो फ्लेक्शन कराती है और नी पे वो एक्सटेंशन कराती है। और हम लोग फुल नी एक्सटेंशन में अगर पैर को ऊपर लेके जाते हैं तो हिप फ्लेक्शन वहां पे हमें कंप्लीट नहीं मिलता है, हिप फ्लेक्शन सिर्फ लिमिटेड रहता है। अगर हम लोग हिप फ्लेक्शन करा रहे हैं साथ के साथ नी एक्सटेंशन में हिप पे फ्लेक्शन करा रहे हैं तो कितना लिमिटेड रहेगा, ओनली टू 90 डिग्री, 90 डिग्री, क्योंकि जो हैमस्ट्रिंग्स मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करके इस चीज को लिमिट करती हैं। बट अगर हम लोग इसी को नी पे इसकी एक्टिविटी को डिमिनिश कर देते हैं, नी को फ्लेक्शन में ले लेते हैं, तो rectus femoris को सिर्फ एक मसल का काम करवाना पड़ेगा, सॉरी वो एक जॉइंट का कराना पड़ेगा, that is hip flexion. तो जैसे ही नी को फ्लेक्शन में किया और हम लोग पैर को बियॉन्ड 90 डिग्री लेके जा पा रहे हैं, बियॉन्ड 90 डिग्री इसको लेके जा पा रहे हैं 120 डिग्री तक, तो वो कैसे पॉसिबल हुआ? तब हमने एक्टिव इनसफिशिएंसी को रिलीज किया, जो हैमस्ट्रिंग मसल्स उसको लिमिट कर रही थी उसको रिलीज किया। हमने सिर्फ क्या किया, नी को फ्लेक्शन में लेके गए और फिर हमने हिप फ्लेक्शन एक्टिविटी स्टार्ट की, तो देखा कि वो 90 डिग्री से बियॉन्ड 20 तक जा रहे हैं, नाइन ट्वेंटी डिग्री तक जो मैक्सिमम हिप फ्लेक्शन जो है चला जाता है। हम फर्स्ट हम लोगों को क्या रिलीज करना होगा, active insufficiency, simple is that. अभी जो rectus femoris है इसका भी जो cross sectional area, no sorry moment arm है वेरी लो, बट फिर भी ये एफिशिएंटली वर्क करती है और टू टू जॉइंट्स पे अच्छे से फंक्शन परफॉर्म कर पाती है। It is due to having greater physiological cross sectional area. इसका जो फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया है, अभी हम ये चीफ है, इसका मेन एक्शन तो हिप फ्लेक्शन का है। अगर rectus femoris की वीकनेस आ भी जाती है, इफ अगर पैथोमैकेनिक्स की बात करें, अगर ये वीक हो भी जाती है अगर वीकनेस आ भी जाती है तो हिप फ्लेक्शन पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो हिप फ्लेक्शन का और एसेसरी मसल्स भी हैं साथ के साथ हम लोगों की, जैसे हमने बात किया इलियोसोआस, वो एफिशिएंटली वर्क करा देंगी, वो एफिशिएंटली परफॉर्म करा देंगी। बट ये हम लोगों को वीकनेस कब दिखाई देगा, तब हम लोगों को दोनों जॉइंट्स पे साथ में मूवमेंट चाहिए। Suppose we have to climb the stairs, उसमें नी फ्लेक्शन भी चाहिए और साथ के साथ हिप पे फ्लेक्शन भी चाहिए, या फिर हम लोग वॉक कर रहे हैं उस टाइम पे ये चीज़ एफिशिएंटली दिखाई दे सकती है अगर rectus femoris वीक है, because वो वहाँ पे नी एक्सटेंशन भी कराएगा और साथ के साथ हिप फ्लेक्शन भी कराएगा। सपोज अगर rectus femoris वीक है, if there is weakness of rectus femoris, अभी पेशेंट जैसे ही चलेगा तो नी का बकलिंग हो सकता है, क्योंकि वो फुल एक्सटेंशन में उसको रख नहीं पाएगा, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, बकलिंग, तो बकलिंग होने के चांसेस रहेंगे नी में अगर वीकनेस है rectus femoris का। लेकिन हिप की जो फ्लेक्शन एक्टिविटी है उस पर इसका ज्यादा इफेक्ट नहीं आएगा, because iliopsoas are too strong कि वो हिप फ्लेक्शन करा देंगे। लेकिन नी पे जो हम बात कर रहे हैं, जो ये एक्सटेंशन प्रोवाइड करके रखता है, तो उसमें बकलिंग आ जाएगा, एकदम से पैरेलल में लचक आ जाएगी। Simple is that. First हमने rectus femoris का ओरिजिन का बात किया। ओरिजिन इसका एसिटाबुलर रिम से और जो पेल्विस बोन है वहां से straight head and reflected head दोनों अराइज होते हैं अबव एसिटाबुलम, और जाके ये इंसर्ट टीबिया का जो मीडियल शाफ्ट है, मीडियल शाफ्ट जहाँ पे कॉमन हैमस्ट्रिंग टेंडन जो है इंसर्ट करते हैं, उधर जाके ये इंसर्ट करता है। सेकंड थिंग, ये टू जॉइंट मसल है, ये जो टू दो दो जगह पे अपने एक्शंस परफॉर्म करती है, हिप पे ये फ्लेक्शन कराती है और नी पे ये क्या करवाती है, एक्सटेंशन। इसी की वजह से इसके अंदर एक्टिव इनसफिशिएंसी प्रेजेंट है। एक्टिव इनसफिशिएंसी प्रेजेंट है, it means जब हम लोग नी पे एक्सटेंशन है, जब rectus femoris को दोनों जगह पे काम करना पड़ रहा है, नी पे एक्सटेंशन भी है और हम लोग साथ में हिप फ्लेक्शन भी कर रहे हैं, लाइक that straight पैर को उठा रहे हैं, तो ये सिर्फ 90 डिग्री तक ही हिप फ्लेक्शन हो पाएगा, क्योंकि जो rectus femoris है वो मैक्सिमम लेंथ कर गई है और उसके पास जितना पावर था उसने प्रोवाइड कर दिया। अगर बियॉन्ड हमें मूवमेंट चाहिए तो हम लोगों को एक जॉइंट पे एक्टिविटी रिड्यूस करना पड़ेगा। Suppose I am reducing knee flexion मैंने कर लिया, तो जो rectus femoris है अब वो एफिशिएंटली वर्क कर सकती है और 120 डिग्री तक मूवमेंट करा सकती है, because जो यहाँ पे हैमस्ट्रिंग लिमिट करी थी वो भी रिलीज हो गई है और अब rectus femoris जो है एक ही जॉइंट पे काम करी है नी फ्लेक्शन के बाद, क्योंकि जो नी एक्सटेंशन का काम था वो अभी खत्म हो गया है। हमने क्या किया, उसको नी फ्लेक्शन में ले गए और फिर उसके बाद कराते हैं, तो rectus femoris और भी एफिशिएंटली वर्क कर पाती है, एफिशिएंटली कॉन्ट्रैक्ट करती है और बियॉन्ड 90 डिग्री वो मूवमेंट लेके जा पाती है। सेकेंड थर्ड थिंग, इसके पास मूवमेंट आर्म कम है लेकिन एफिशिएंटली वर्क करी है due to mechanical advantage of physiological cross sectional area. फिर अगर इसका वीकनेस हो जाता है तो हिप फ्लेक्शन एक्टिविटी पे इसका ज़्यादा अफेक्ट नहीं दिखाई देगा, बिकॉज यहाँ पे इलियोसोआस जो स्ट्रॉन्ग मसल्स हैं, अदर एसेसरी मसल्स हैं, वो हेल्प कर देंगी, बट नी पे उसका अफेक्ट दिखाई देगा। जैसे हम लोग स्टैंडिंग में हैं, वॉक करेंगे तो नी का बकलिंग हो सकता है, नी पे जो एक्सटेंशन करा रहा था उसमें दिक्कत हो सकता है, इसका बकलिंग हो सकता है। This is all about rectus femoris. This is all about rectus femoris. Then हम सेकंड मसल का डिफाइन करेंगे, that is sartorius. Sartorius इसको टेलर मसल भी बोला जाता है, टेलर मसल्स, क्योंकि जो इसका एक्शन है सिमिलर जैसे टेलर्स बैठते हैं, लाइक हिप पे फ्लेक्शन करके बैठते हैं अबडक्शन में और लेटरल रोटेशन में बैठते हैं, सिमिलर वो ही इसका एक्शन है। लाइक sartorius क्या क्या कराता है, hip flexion, abduction plus lateral rotation, plus lateral rotation. This position is very similar when a tailor sits. जैसे ही टेलर बैठते हैं तो सिमिलर क्या होता है, हिप पे फ्लेक्शन हो रहा है, जो दोनों लेग्स हैं, जो हिप है अबडक्शन में जा रहा है, साथ के साथ उस पर लेटरल रोटेशन रहता है। अभी जो इसके पास ये भी क्या है, टू जॉइंट मसल्स हैं, टू जॉइंट मसल है ये। अभी नी पे ये भी क्या कराता है, एक्सटेंशन। बट जैसे ही ये हमने बात किया rectus femoris के साथ, ये टीबिया के मीडियल एस्पेक्ट पे लगती है, यहाँ पे sartorius भी प्रेजेंट है, semitendinosus, semimembranosus and rectus femoris भी प्रेजेंट है। जो ये sartorius है, हम बात कर रहे थे ILIOPSOAS और rectus femoris की, उनका मैकेनिकल एडवांटेज क्या था कि जो फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शन एरिया था वो उनका बहुत ज्यादा था। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं rectus femoris, नहीं सॉरी sartorius, जो sartorius की लेंथ तो बहुत ज्यादा है बट जो उसका फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो कम है, इज रिड्यूस। तो इतना एफिशिएंटली ये वर्क नहीं कर पाती है, इतनी ज़्यादा पावर से ये वर्क नहीं कर पाती है sartorius, because sartorius का जो फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो लिमिटेड है, इसलिए इसके जो एक्शंस हैं वो प्रीडोमिनेंटली दिखाई नहीं देंगे, स्लाइड्स मूवमेंट इसकी पॉसिबल होंगे एज कंपेयर टू। हम इसको प्राइमरी में क्यों रख रहे हैं, क्योंकि इसका प्राइम एक्शन क्या है, हिप का फ्लेक्शन कराना है, अबडक्शन और लेटरल रोटेशन कराना है। ये हम लोग किसके कंपेयर में लेते हैं प्राइमरी, जो हम लोगों की सेकेंडरी थी, जो मीडियल एस्पेक्ट की थी, हमने बात किया था gracilis, pectineus, adductor longus, adductor magnus, उनके कंपैरिजन में ये ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क करती है, इसलिए इसको हमने प्राइमरी मूवर्स में लिया। sartorius फर्स्ट थिंग हम लोगों को याद रखना है, it is two joint muscle, इसके अंदर भी एक्टिव इंसफिशिएंसी प्रेजेंट है।
थर्ड इज जो इसका physiological first is moment arm बहुत कम है, सेकंड साथ के साथ इसका जो फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो भी बहुत कम है, इसलिए ये इतना एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाती है। और जो इसका एक्शन है lateral rotation of the hip joint and abduction and flexion ये जो कराती है। This is all about sartorius या टेलर मसल। देन हम बात करते हैं last one is tensor fascia latae. Tensor fascia latae या आईटी बैंड, ये कौन सी मसल है? सारी की सारी जितनी अभी तक हम लोगों ने मसल स्टडी किया, rectus femoris, इलियोसोआस, sartorius, सब की सब एंटी कंपार्ट एंटीरियर कंपार्टमेंट की मसल्स थी। लेकिन जो टेंसर फेसा लेटाई है ये कौन से कंपार्टमेंट की? Lateral compartment muscle, lateral compartment muscle. ये लेटरल कंपार्टमेंट मसल जो है रहती है टेंसर फेसा लेटाई आईटी बैंड। अब भी क्या है, जो टेंसर फेसा लेटाई है it is also two joint muscle. जो ये ग्रेटर ट्यूबरकल है ये यहाँ से होके जाती है लाइक that, और पूरी जो ये एंटीरियर जो एंटीरियर जो रहता है इसका, इसको फुल ये क्रॉस करके जाती है। अब इसका एडवांटेज क्या है, जो ये फुल जो आ, पूरा फीमर है इसके एंटीरियरली ये चीज जा रही है, ये एंटीरियर और लेटरल कंपार्टमेंट में ये जा रही है, इसका क्या यूज है? अब भी हम बात करते हैं ट्रेबिकुलर सिस्टम की। कंप्रेसिव फोर्सेस तो फुल डे बॉडी पे लगती रहती हैं। कंप्रेसिव फोर्सेस लाइक मैं खड़ी हूँ, हेड, आर्म का और जो ट्रंक का वेट है वो फीमर पे जा रहा है, तो कंप्रेसिव फोर्सेस में तो सस्टेन फुल डे रहता है hip joint, या हम लोगों की जो लोअर बोन्स हैं tibia and femur full day तब भी स्टैंडिंग में है, वॉकिंग में है, डे टू डे एक्टिविटीज करते हैं, फुल डे कंप्रेशन फोर्स रहता है। लेकिन मेन चीज क्या है, टेंसाइल फोर्सेस कौन प्रोवाइड करेगा इसको? These are compressive forces. Tensile forces कौन प्रोवाइड करेगा बोन को, ताकि जो टेंसाइल फोर्सेस की वजह से जो ट्रेबिकुलर सिस्टम डेवलप होता है वो डेवलप हो। वो जो प्रोवाइड करने का काम करती है that is provided by T F L, tensor fascia latae. Tensor fascia latae क्या प्रोवाइड करता है? Tensile stress, tensile compression force, tensile forces provide करते हैं फीमर बोन को। जितना ज्यादा फोर्स इसके ऊपर एग्जर्ट होगा उतना ही ट्रेबिकुलर सिस्टम डेवलप होगा, उतना ही डेंसिटी, जैसे ही फोर्स इंक्रीज कर रहा है ट्रेबिकुलर सिस्टम डेवलप करेगा, ट्रेबिकुलर सिस्टम साथ के साथ डेंसिटी जो है बोन का इंक्रीज करेगा। अगर डेंसिटी इंक्रीज हो रहा है तो strength of bone automatically increase, और जो रेजिस्टिंग कैपेबिलिटी है वो इंक्रीज कर जाएगी, increase resisting capability to Tensile stresses. जो आउटसाइड से एकदम से लिटरली डायरेक्टेड फोर्स लगेगा तो उसको रजिस्ट करने में हेल्प करेगा। अभी जो tensor fascia latae है, हिप फ्लेक्सर है, साथ ही साथ ये क्या कराता है कि जो ये along the length of femur जो ये पास करती है along the length of femur lateral compartment में ये टेंजाइल फोर्सेस प्रोवाइड करती है। ये टेंजाइल फोर्सेस जैसे जैसे प्रोवाइड करेगी, जितनी ज्यादा फोर्सेस ये मसल बोन के ऊपर प्रोवाइड करेगी, ट्रेबिकुलर सिस्टम उतना ज्यादा एक्टिवेट होगा। ट्रेबिकुलर सिस्टम एक्टिवेट होगा तो यहाँ पे क्या स्टार्ट हो जाएगा, डेंसिटी बोन का इंक्रीज करेगा, बोन का डेंसिटी इंक्रीज कर रहा है, it mean strength और कैपेबिलिटी आ रहा है बोन में, ताकि वो टेंजाइल फोर्सेस जो आउटवर्ड फोर्सेस लग रही हैं उनको रजिस्ट करने का, तो इसलिए ये हेल्पफुल रहता है TFL in, pro in providing strength to the bone and density increases and to resist tensile forces, उसको प्रिवेंट करने के लिए TFL is very effective. This is all about TFL. Then हम लोग बात कर रहे थे अगर ILIOPSOAS का, जब हम पैथोमैकेनिक्स की बात करते हैं, ILIOPSOAS की tightness थी, उसमें एंटीरियर पेल्विक टिल्ट कर रहा था, उसकी वजह से दो दो दिक्कतें आ रही थी। एक तो लंबर फ्लैट हो रहा था और सेकंड जो है lumbar lordosis इंक्रीज कर रहा था। उसको कंपनसेट करने के लिए बॉडी के अंदर क्या क्या एक्शंस हो रहे थे, जो एंटीरियर पेल्विक टिल्ट है या तो lumbar lordosis this one ये इंक्रीज कर रहा है, या फिर अगर ओल्ड एज है तो ये चीज जो है लंबर फ्लैट में चला जाता है और बेली जो है प्रोट्रूड कर रही थी। ओल्ड, ओल्ड एज केस में क्या था, फ्लैट हो रहा था और लम, जो बेली है वो प्रोट्रूजन में जा रही थी। अगर ये चीज है, इफ अगर इलियोस rectus femoris अगर टाइट है, if rectus femoris का वीकनेस का हमने बात कर लिया था, वीकनेस अगर है rectus femoris की, अगर rectus femoris वीक हो रही है तो वो बकलिंग कराएगी, वीकनेस है तो बकलिंग कराएगी। अभी हम बात करेंगे tightness का। अगर rectus femoris टाइट अगर हो जाता है, टाइट अगर हो जाता है तो इसकी कंपनसेटरी क्या चीज रिलीज होगा, वो हमने ILIOPSOAS का किया था। अब भी अगर rectus femoris टाइट हो जाता है तो उसके रिस्पॉन्स में जो एब्डोमिनलिस मसल्स हैं, rectus abdominis, transverse abdominis, external oblique, internal oblique, तो ये वर्क करेंगी। कौन सी मसल्स वर्क करेंगी? Abdominalis muscles. अगर एब्डोमिनलिस मसल्स जो कोर मसल्स स्ट्रोंग हैं तो क्या होगा, पेशेंट को कोई भी लंबर के ऊपर जो ये lordosis इंक्रीज कर रहा है या फ्लैटनिंग हो रहा है ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर स्ट्रेंथ कोर मसल्स का अच्छा है। अगर एक्टिविटी वीकनेस है लंबर सॉरी एब्डोमिनलिस मसल्स का, external oblique, internal oblique, rectus abdominis, अगर ये मसल्स वीक है तो साइमल्टेनियसली क्या चीज आ जाएगी, if it are weeks तो यहाँ पे increase in lumbar lordosis, Lumbar lordosis जो है इंक्रीज कर जाएगा। इसीलिए तब एक पेशेंट को रिहेबिलिटेट किया जाता है तो बैक मसल्स को भी स्टैंडिंग करेंगे, लेग मसल्स की भी स्टैंडिंग करेंगे, साथ के साथ core stability is also very important because of kinetic chain, क्योंकि फंक्शनल चेन की तरह एक बॉडी काम करती है। ये जॉइंट अफेक्ट हो रहा है तो लंबर भी अफेक्ट होगा, साथ के साथ जो एंटीरियर मसल्स हैं वो भी अफेक्ट होंगी। अगर lumbar lordosis increase कर रहा है तो उसमें भी अगर एब्डोमिनलिस वीक है, एग्जाम्पल इन प्रेगनेंसी केसेस, जैसे ही lumbar lordosis increase करता है यूट्रस की वजह से, यूट्रस ग्रो कर रहा है तो एब्डोमिनलिस वीक हो जाती है, तो lumbar lordosis increase कर जाता है। इन केस ऑफ प्रेगनेंसी वो चीज़ नॉर्मल रहता है, लेकिन अगर नॉर्मल एथलीट्स की बात करते हैं तो अगर उनके अंदर rectus femoris का कोई वीकनेस या पोस्ट ऑपरेटिव कोई चीज़ चल रहा है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लोग rectus femoris को स्ट्रेंथ करें और बैक की स्ट्रेंथनिंग करें। There is also important to core stability, साथ के साथ कोर के स्टेबिलिटी को भी एनहांस करना है, कोर स्ट्रेंथनिंग भी पेशेंट को देना है, because अगर इन फ्यूचर rectus femoris का वीकनेस आ भी जाता है तो ताकि हम लोगों की जो स्पाइन है उस पर अफेक्ट ना आए, उस पर अफेक्ट कब नहीं आएगा, तब एब्डोमिनलिस स्ट्रोंग होंगी, एब्डोमिनलिस स्ट्रोंग होंगी तो वो स्पाइन के ऊपर अननेसेसरी फोर्स नहीं जाने देंगी, अगर वो वीक होंगे तो स्पाइन पे अननेसेसरी फोर्स जाएगा। इसलिए पेशेंट को रिहेबिलिटेट करते टाइम स्टैंडिंग ऑफ जिस भी एस्पेक्ट का कर रहे हो, कोर मसल्स की स्टैंडिंग एंड बैक मसल्स, ये तीनों चीजें ही इंपॉर्टेंट हैं। This is about rectus femoris. Then हम बात कर रहे हैं tensor fascia latae, T T F L. तो हमने बात किया कि जो ये मसल है यहाँ से पास करके ये मसल जो है जाती है। If suppose if there is weakness, अगर टी एफ एल का वीकनेस हो जाता है या फिर स्नैपिंग हो जाती है, snapping, snapping of hip joint या this muscle का अगर स्नैपिंग हो रहा है, स्नैपिंग का मतलब क्या है कि जो ये ग्रेटर ट्यूबरकल के इधर से जा रही थी ये मसल जो है लेटरल एस्पेक्ट में आ जाएगी, लेटरल एस्पेक्ट में आ जाएगी। जैसे ही पेशेंट हिप फ्लेक्शन करता है, सपोज ये एक्टिविटी है मेरी, जैसे ही मैं हिप फ्लेक्शन में जाऊंगी तो क्या होगा, यहाँ पे क्लिक की साउंड प्रोड्यूस होगी, because जो ये मसल फाइबर था ये यहाँ से ट्रांसफर करके जो ग्रेटर ट्रोकेंटर था उसके पोस्टीरियर चला गया है। जो ये फाइबर्स थे एंटीरियरली जो क्रॉस कर रहे थे वो पोस्टीरियर आ गए हैं, इसकी वजह से अगर वीकनेस है तो ये जो पोस्टीरियरली फाइबर्स जा रहे हैं वहां पे क्लिक साउंड प्रोड्यूस होगा, एक जैसे लाइक that, ऐसे चटक की आवाज उसमें आएगी, तो उसको बोलते हैं स्नैपिंग ऑफ hip joint या snapping of tensor fascia latae. अगर ये बार बार ऐसे होता रहता है, प्रोमिनेंटली ऐसे बार बार रिपीटेड ये चीज होती रहती है, तो ये सीरियस कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकती है। That is क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, trochanteric bursitis, trochanteric बर्साइटिस। जो बर्सा ट्रोकेंट्रा के जस्ट, ट्रोकेंटर के पीछे जस्ट होगा, उस बर्सा का इन्फ्लामेशन हो जाएगा बिकॉज रिपीटेड वहां पे फ्रिक्शन प्रोड्यूस हो रहा है। That's all about. अभी हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया? फर्स्ट हमने इलियोसोआस का डिस्कस किया, वीकनेस है, एंटीरियर टिल्ट होगा, लंबर पे या तो lordosis इंक्रीज कर सकता है या फिर वहां पे फ्लैटिंग हो सकता है। इन केसेस में भी पीआईवीडी भी हो सकता है या facet joint pathology भी हो सकता है। अगर ये चीज वीक है, और सेकंड क्या हो सकता है, हैंगिंग ऑन कैप्सुलोलिगामेंटस स्ट्रक्चर, जो ये चीज है, हम लोग अगर ये इलियोसोआस वीक है तो पोस्टीरियरली हम लोगों की लाइन ऑफ ग्रेविटी जाती है, तो उसको स्टेबलाइजेशन कौन प्रोवाइड करेगा? अगर मसल्स तो वीक है उस टाइम पे, वैसे भी मसल्स का स्लाइटली रोल होता है, तो कैप्सुलोलिगामेंटस स्ट्रक्चर जो है वो स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा नॉर्मल पोस्चर को गेन करने में। सेकंड वो था हैंगिंग ऑफ लिगामेंट। देन हमने rectus femoris का डिस्क्राइब किया। अगर rectus femoris का वीकनेस हो जाता है तो हिप पे कुछ अफेक्ट नहीं होगा, स्लाइटली वेरी करेगा फ्लेक्शन, लेकिन जो नी जॉइंट पे है वो बकलिंग शो करेगा। फिर tensor fascia latae अगर वीकनेस हो जाता है तो जो मसल फाइबर्स हैं वो ग्रेटर ट्रोकेंटर के जस्ट पोस्टीरियरली और फिर एंटीरियरली आ जाते हैं। एक्शन खत्म होने के बाद एक्शन स्टार्ट होगा, पोस्टीरियरली जा रहे हैं ग्रेटर ट्रोकेंटर के, वो सिनाप्सिस हो जाएगा, स्नैपिंग होगा और क्लिक साउंड वहां पे प्रोड्यूस होगा। साथ के साथ अगर ये रिपीटेड होता रहता है तो ट्रोकेंट्रिक बर्साइटिस होने के चांसेस भी रहते हैं। sartorius एक ऐसी मसल है जिस टू जॉइंट मसल है, साथ के साथ उसका फिजियोलॉजिकल क्रॉस सेक्शनल एरिया भी बहुत कम है as compare to rectus so iliopsoas, तो वो इतना एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाते हैं। But as compare to primary secondary muscles pectineus, gracilis, adductor longus, brevis, उनसे एफिशिएंटली वर्क कर पाती है। This is all about hip flexors.